बालूर घाट के विदय करोड रूपे की लागत से बने नाटे उतकर्षन केंद्र के आत्य धुनिक भवन को शीगर खौलने की मांग करें हैं आशोक कुमार लाहिर ने नाटे उतकर्ष केंद्र को जलसी जल खोलने के लिए मुखे मंची को पत्र लिखा है हालाकि इस नाटे उतकर्ष केंद्र के निर्मान के समय से ही रहवासी सरकारत्वारा इस सिंधन में पैसा बरबाद करने की शिकायत करें हैं और 12 क्रोड रुपे की लागत से बने राज्य के बालूर घाट थियेटर उतकरिस्ट ता केंद्रों में से एक पर अब भी ताला लगा हुआ है नाटक के कारे करता है इसका उपयोग नहीं कर सके इसने सभी में गुसा था हलाकि इमारत को कुछ दिनों के लिए करोना के लिए एक अस्थाई इस्पताल की रूप में इस्तेमाल किया गया था फिलाल करोना की स्थिती सुलज गई है लेकिन रहवाज्यों की शिकायत है कि भवन के खुलने का नाम नहीं लिया जा रहा है और बालूर घाट के मुख्या शोक कुमार लाहीडी ने ऐसे स्थिती में जल से जल भवन खोलने के लिए मुख्यमंती ममतब इनरजी को अपने ही पैड पर पतर लिखा